Hello दोस्तों, मैं हूं तनवीर और आप देख रहे हैं tek azmi. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सबको बताने वाला हूं कि अगर आप ट्रेन की टिकट बनाते हैं और आपकी टिकट कंफर्म नहीं होती है, वेटिंग में रह जाती है और आपको सफ़र करना बहुत ज़रूरी है, तो क्या waiting ticket पे आप सफ़र कर सकते हैं या नहीं, waiting ticket पे आप travel kar sakte hain कि नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों, सबसे पहले आपको समझना होगा कि वेटिंग दो कैटेगरी के होते हैं। एक वेटिंग वो होता है जो आप एजेंट से या ऑनलाइन खुद बुक करते हैं, जिसको ई टिकट भी बोला जाता है, और एक वो टिकट होता है जो टिकट आप काउंटर से लेते हैं, तो उसको काउंटर टिकट बोला जाता है। तो दोस्तों, दो कैटेगरी आ जाता है, एक तो ई टिकट जो आप ऑनलाइन निकालते हैं या किसी एजेंट से लेते हैं, एक हो जाता है काउंटर टिकट। आपकी अगर ई टिकट है तो उस पर आप सफ़र नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ई टिकट अगर चार्ट बनने के बाद भी कंफर्म नहीं होती है और वेटिंग में रह जाती है तो वो कैंसिल टिकट ही मानी जाती है, क्योंकि उसका रिफ़ंड आ जाता है। और अगर आपको जो टिकट है वो टिकट काउंटर टिकट है तो आप travel kar sakte hain। काउंटर टिकट पे आप travel kar sakte hain, बट आपको कोई सीट नहीं मिलेगी। अगर आपके रिलेटिव साथ में जा रहे हैं या और कोई जा रहा है, आपके कोई दोस्त जा रहे हैं, तो उसके सीट पे आप बैठ सकते हैं। अदरवाइज़ आपके लिए कोई सीट अलॉट नहीं किया जाएगा, यानी आप वेटिंग पे जाएंगे, या तो आप नीचे बैठ के जाएं या कोई आप फ्रेंड, आपका फ्रेंड हो या दोस्त हो, उसके सीट पे आप बैठ के जा सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों, कैसा लगा वीडियो? अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आगे शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching this video.